भोजपुर में एक आदमी की मौत होती है, उसको अंतिम संस्कार के लिए बक्सर लाया जाता है और पिता के शव को आग देकर, पिता को मुखाग्नि देकर उसका बेटा जैसे ही पीछे मुड़ता है वो बेहोश होकर गिर जाता है। और जब लोग उसे डॉक्टर के पास ले जाते हैं तो पता चलता है कि गर्मी के कारण बेटे को हीट स्ट्रोक लगा है, उसकी मौत हो जाती है। और इसके अलावा उसका एक छोटा भाई भी हीट स्ट्रोक का शिकार होता है, वो भी अस्पताल में भर्ती है, उसकी भी हालत नाजुक बनी हुई है। यानी अपने पिता के अंतिम संस्कार में शामिल दो बेटों को हीट स्ट्रोक लगता है। भयानक गर्मी और तेज धूप के कारण दोनों बेटे लू लगने के कारण हीट स्ट्रोक के शिकार होते हैं, बेहोश हो जाते हैं और दोनों को हॉस्पिटल ले जाया जाता है और उसमें एक बेटे की मौत हो गई है। बिहार में गर्मी का तांडव कुछ ऐसा मचा हुआ है कि एक ही दिन में इसमें एक पिता और उसके बेटे की जान चली गई है। जिस हिसाब से तापमान घर से बाहर रह रहा है, ये तय करना मुश्किल है कि कौन इसमें स्वस्थ है, कौन बीमार है, क्योंकि धूप और गर्मी इतने प्रचंड रूप में है कि कौन इसका शिकार बन जाए, काल के गाल में कौन समा जाए, इसका कोई अंदाजा नहीं लग पा रहा है। बिहार के भोजपुर जिले की ये घटना है। यहाँ पे एक बुजुर्ग आदमी जिनकी उम्र हो चली थी, उनकी मौत होती है। काफ़ी दिनों से वो बीमार थे, तो बीमारी के कारण उनकी मौत हो जाती है। लेकिन इसके बाद परिवार को अंदाजा नहीं था कि पिता का अंतिम संस्कार बेटे की मौत का कारण बन जाएगा। पिता की मौत होती है और पिता की लाश को लेकर दो बेटे अंतिम संस्कार के लिए जब जाते हैं, ऐसा भी नहीं था कि एकदम भरी दोपहरी में अंतिम संस्कार हो रहा था। दोपहर तीन बजे के आसपास ये लोग अंतिम संस्कार करने के लिए बक्सर के मुक्तिधाम पहुंचते हैं और यहीं पर अंतिम संस्कार के समय ये पूरी घटना हो जाती है। अब ये पूरी घटना कैसे घटी है, कैसे सब कुछ हुआ है, विस्तार से इसके बारे में हम वीडियो में आगे बात करेंगे। और उससे पहले नमस्कार, जनता जंक्शन देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी विशाल खड़े हैं। पिता के अंतिम संस्कार में गर्मी के कारण हीट स्ट्रोक से जो बेटे की मौत का मामला सामने आया है, ये मामला भोजपुर जिले का है। भोजपुर के बिहिया थाना क्षेत्र का ये मामला है, जहां दिघा गांव में राजनाथ सिंह, जिनकी उम्र पचहत्तर वर्ष थी, उनकी मौत हो जाती है। लंबे समय से ये बीमार चल रहे थे और बीमारी के कारण ही कल सुबह इनकी मौत हो जाती है। इसके बाद सभी परिजन रिश्तेदार मौत की खबर मिलने के बाद उनके घर पहुंचते हैं और अंतिम संस्कार की तैयारी शुरू होती है। सारा कुछ करने के बाद राजनाथ सिंह के परिजन उनके शव को लेकर भोजपुर के से बक्सर जाते हैं। बक्सर के चरित्रवन स्थित मुक्तिधाम पर ये लोग पहुंचते हैं और करीब तीन बजे के आसपास अंतिम संस्कार शुरू होता है और अंतिम संस्कार के दौरान ही ये सारी घटना घट जाती है। दो बेटों को हीट स्ट्रोक लगता है, दोनों को अस्पताल लाया जाता है और एक ही दिन, उसी दिन पिता और बेटे दोनों की मौत हो जाती है। पिता का अंतिम संस्कार हो रहा था तो राजनाथ सिंह के जो मंझले बेटे थे विनय कुमार, जिनकी उम्र पचास वर्ष है, पिता को मुखाग्नि दे रहे थे और मुखाग्नि देकर जैसे ही विनय पीछे मुड़ते हैं वहीं पर बेहोश होकर वो गिर जाते हैं। जल्दी जल्दी उनको उठाकर आनन फानन में परिजन उन्हें अस्पताल लेकर पहुंचते हैं। उनको सदर अस्पताल ले जाया जाता है और डॉक्टर वहां पर बताते हैं कि भीषण गर्मी के कारण उनको हीट स्ट्रोक आया है। इसके बाद सदर अस्पताल के डॉक्टर हाथ खड़े कर देते हैं कि यह मामला उनके बस का नहीं है, यहाँ से उनको बाहर लेकर जाया जाए। और जब विनय कुमार को उनके परिजन वहां से लेकर पटना के पीएमसीएच जा रहे थे, तब तक रास्ते में ही नौ बजे के करीब उनकी मौत हो जाती है। यानी एक ही दिन सुबह पिता की मौत होती है और उसी दिन रात को भीषण गर्मी बेटे के भी जान ले लेती है। विनय के अलावा उनके एक और भाई जिनकी उम्र पैंतालीस वर्ष है, वो भी अपने पिता के अंतिम संस्कार के लिए वहां पर मौजूद थे। और जब भाई की तबीयत बिगड़ी तब से ही उनको भी कुछ ठीक नहीं लग रहा था, वो भी परेशान थे।
जैसे ही उन्होंने भाई की मौत की खबर सुनी तो उनकी भी तबीयत एकदम खराब हो गई, उनको तुरंत अस्पताल ले गया गया और वहां जाकर पता चला कि उनको भी लू लगी है, उनको भी हीट स्ट्रोक आया है। और इसके बाद से विनय कुमार जिनकी मौत हो चुकी है, उनके छोटे भाई नीरज कुमार भी हॉस्पिटल में भर्ती हैं, उनकी भी हालत एकदम खराब है। जिस हॉस्पिटल में वो भर्ती है वहाँ के डॉक्टर बता रहे हैं कि लगभग पाँच से छः मरीज रोज़ यहाँ पहुँच रहे हैं, जिनकी धूप के कारण पहले ही मौत हो चुकी होती है और अस्पताल बाद में पहुँचते हैं। तब तक अस्पताल जब वो लोग पहुँचते हैं तब तक रास्ते में ही उनकी मौत हो जाती है और इसका कारण भयंकर गर्मी बन रहा है। अभी बिहार में गर्मी का हाल कुछ ऐसा है कि तापमान 45 डिग्री के आसपास रह रहा है और पिछले तीन दिन से तापमान एकदम तांडव मचा रहा है। करीब डेढ़ सौ लोग बिहार और यूपी में उनके मरने की खबर आ रही है गर्मी के कारण और गर्मी अपने एकदम प्रचंड स्तर पर है, जिसके कारण सरकार द्वारा बार बार अलर्ट जारी किया जा रहा है। बार बार अलग अलग तरीके से लोगों को सूचना दी जा रही है कि 10 से लेकर 3 बजे तक घर से बाहर नहीं निकले, गर्मी से बचे। तमाम तरीके के उपाय भी सरकार की तरफ से बताए जा रहे हैं, जैसे आप स्ट्रोक से, लू लगने से कैसे बच सकते हैं, किन चीज़ों का ध्यान रखकर आप अपने आप को बचा सकते हैं। बाकी अभी सख्त ज़रूरत है कि आप धूप में निकलने से खुद को बचाएं और अपने आप को हाइड्रेट रखने के लिए जो तमाम उपाय हैं, जो तरल पदार्थों का सेवन है, उसको करें। बाकी आपकी इस पर जो प्रतिक्रिया है उसको कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। Janta Junction देख रहे थे आप, बहुत बहुत धन्यवाद।